तो आज हम बात करेंगे WBC मतलब white blood cell, जिसको हम हिंदी में कहते हैं श्वेत रक्त कोशिका। तो हम इसको अलग नाम से ल्यूकोसाइट नाम से भी जानते हैं और बहुत से लोग इसको tlc बोलते हैं, मतलब ल्यूकोसाइट्स, कोई टोटल ल्यूकोसाइट काउंट बोलिए चाहे जो भी। WBC को जानने से पहले हम थोड़ा पीछे चलते हैं और जान लेते हैं कि ब्लड हमारा किन किन चीज़ों से मिलके बना है। तो हम बात करते हैं ब्लड क्या है। तो ब्लड जो है ना कि लिक्विड पार्ट, आप लोग देखते होंगे कि ब्लड हमेशा लिक्विड में रहता है, पर ये लिक्विड ही नहीं होता है, लिक्विड और ठोस दोनों होता है। जैसे कि पहले हम उदाहरण आपको दे दें एक, जैसे कि चाय हो गया, चाय बनता है तो क्या होता है, उसमें दूध पानी लिक्विड होता है और चीनी क्या होती है, ठोस। जब चाय बन जाता है तो लिक्विड हो जाता है। सेम वही प्रोसेस यहाँ पे है, जो ब्लड है ये भी ठोस और लिक्विड से मिलके बनता है। ठोस हमारा कार्पेल्स है और लिक्विड पार्ट हमारा प्लाज्मा है, जो कि बॉडी का सिक्सटी परसेंट होता है और कार्पेल्स हमारा बॉडी का फोर्टी परसेंट होता है। और हम प्लाज्मा को और नहीं देखेंगे क्योंकि हमारे topic आज में नहीं है, कार्पेल्स के बारे में हम बात करेंगे, इसके टाइप्स का हम छोड़ देंगे। तो कार्पेल्स के तीन प्रकार होते हैं, पहला है RBC, दूसरा है WBC और तीसरा है प्लेटलेट। तो हम Cover करेंगे कौन सा, WBC। तो जैसा कि आपने जान लिया, ब्लड दो कंपोनेंट से मिलके बनता है, ब्लड प्लाज्मा और ब्लड कार्पेल्स। और इस कार्पेल्स के तीन पार्ट होते हैं, RBC, WBC, platelet. तो हम आज की हमारी topic है WBC। तो चलते हैं WBC की तरफ और जानते हैं WBC है क्या। Hello friends, I am Rajan Bhardwaj. Today our topic is WBC। आज हम श्वेत रक्त कोशिका के बारे में बात करेंगे। तो क्या क्या है topic हम Cover करने वाले हैं आज हम आपको बताते हैं। तो हम सबसे पहले इसका जो लाइफ स्पेन, इसका जीवन काल कितना होता है ये बताएंगे। उसके बाद इसकी नॉर्मल रेंज क्या होती है ये हम बताएंगे आपको। इसका वर्क क्या है, इसके टाइप्स क्या हैं, इसके लो और हाई होने का कारण क्या है। तो हम चलते हैं सबसे फर्स्ट topic की तरफ, इसके लाइफ। इसका लाइफ, इसका जीवन काल होता है दो से चार दिन। इसके बाद ये हमारे बॉडी के ब्लड में ही डेड हो जाते हैं और जो कि ये बनते हैं हमारे बोन मैरो में। और अगला topic Cover किया जाए तो है इसका नॉर्मल रेंज। इसका नॉर्मल रेंज जो बच्चे पैदा होते हैं, न्यू बार्न बेबी जो बच्चे पैदा होते हैं, उनका क्या होता है, नौ हज़ार से तीस हज़ार तक होता है। इनका नौ हज़ार से तीस हज़ार तक वो बच्चों में होता है इसका WBC पर माइक्रोलीटर। और दो साल के बच्चों में इनका होता है छः हज़ार दो सौ से सत्रह हज़ार तक, जो बच्चे दो साल के करीब होते हैं। और वयस्क का होता है चार हज़ार से दस हज़ार WBC पर माइक्रोलीटर। जैसे एक वयस्क आदमी है तो उसका चार हज़ार से दस हज़ार, अलग अलग लेबोरेटरी के अलग अलग हिसाब से रहता है, कहीं चार हज़ार से दस हज़ार, कहीं चार हज़ार से ग्यारह हज़ार, अलग अलग सबका मानक दिया रहता है, अपने हिसाब से रहता है। और हम अगर अगला Topic Cover करते हैं तो ये अगला Topic हम इसके प्रकार पे Cover करेंगे, वर्क का बाद में बताते हैं। तो ये प्रकार होते हैं इसके पांच प्रकार के। लिम्फोसाइट जो कि टी सेल से जान, नाम से जाना जाता है, और सेकंड है मोनोसाइट, और थर्ड है न्यूट्रोफिल, और फोर्थ है इस्नोफिल, फिफ्थ है बेसोफिल। तो अब हम एक कैसे हमारे बॉडी में रहकर हमारी सुरक्षा करते हैं, हम इन पांचों को Cover करने वाले हैं इस Topic में, वर्क में। तो हम एक साधारण भाषा में अगर बता दें तो ये हमारे बॉडी के अंदर इन्फेक्शन और अदर डिजीज से लड़ने का काम करते हैं। कौन? WBC। और कैसे करते हैं वो हम बताते हैं इस Topic में। तो जैसे ही हमारे बॉडी में कोई बैक्टीरिया व विषाणु अगर एंट्री करता है तो ये क्या करता है, हमारा जो एंटीबॉडी होता है बॉडी में चारों तरफ फैले रहते हैं, तुरंत क्या करता है लिम्फोसाइट के पास जाता है और कहता है अरे हमारे बॉडी के अंदर आ गया है दुश्मन, चलो इसको मारा जाए मिलके। तो तुरंत एंटीबॉडी और लिम्फोसाइट उसको मारने का काम करते हैं। और जब वो डेड हो जाता है, लिम्फोसाइट कैसे अपनी संख्या तादाद में बढ़ा लेते हैं और उनको डेड कर देते हैं, मार देते हैं तुरंत। उसके बाद क्या करता है, लिम्फोसाइट मार दिया, अब वो मर गया तो उसका तो भक्षण भी होना ज़रूरी है ना, वो शरीर से बाहर भी निकलना ज़रूरी है या ख़त्म होना। तो डेड होने के बाद तुरंत लिम्फोसाइट सूचित करता है मोनोसाइट को, अरे हमने दुश्मन को मार गिराया है, अब चलिए आप उसका भक्षण करिए, उसको ख़त्म, उसको डिस्ट्रॉय करिए। तो तुरंत मोनोसाइट अपने आकार को बढ़ा लेता है और तुरंत जाके उसको खा जाता है और ख़त्म कर देता है। और न्यूट्रोफिल, इस्नोफिल, बेसोफिल का इतना महत्व नहीं जितना ये दोनों हमारे बॉडी में काम वर्क करते हैं। और चलते हैं अगर अगली Topic Cover किया जाए तो है कौन से कारण है कि हमारा WBC हाई होता है और लो होता है। तो वो कारण हम जानते हैं हाई कब होता है। अगर हाई होता है तो हम उसको ल्यूकोसाइटोसिस बोलते हैं, और जब लो होता है तो हम इसको ल्यूकोपीनिया बोलते हैं। ल्यूकोसाइटोसिस कब बोला जाता है, जबकि ल्यूकोसाइटोसिस जैसे कि हमें किसी भी प्रकार की एलर्जी हो गई, किसी भी प्रकार की एलर्जी हो गई, जैसे बहुत लोग कहते हैं अरे मेरी शरीर चुनचुना रही, खजुआ रही है, तो सब क्या होता है एलर्जिकल प्रॉब्लम होते हैं। उस समय क्या होता है WBC हमारा तुरंत बढ़ जाता है। और जैसे हमें टिश्यू डैमेज हो गया, जैसे चोट वोट लग गई, गिर गए, उस समय क्या होता है tlc की संख्या हमारे बॉडी में बढ़ने लगती है।
और अस्थमा के रोगी जो हैं उनका tlc हाई रहता है, स्ट्रेस में जो है उनका हाई रहता है, जो लोग स्मोकिंग करते हैं उनका tlc हाई रहता है, या बोल सकते हैं wbc हाई रहता है। ट्यूबरकुलोसिस का wbc हाई रहता है। बोन मैरो डिजीज़ हो गया, बोन मैरो डिजीज़ में हाई भी हो सकता है, लो भी हो सकता है। उसके बाद अगर ल्यूकोमी ल्यूकेमिया ल्यूकेमिया क्या है कि एक प्रकार का
कैंसर है जिससे हमारा tlc बढ़ जाता है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन या वायरल इन्फेक्शन भी होता है तो हमारा tlc बढ़ जाता है।
और बात करते हैं लो कब होता है। लो तब होता है जैसे हमें एचआईवी वायरस का डिजीज़ हो गया, तब इस समय हमारा WBC लो होने लगता है, क्योंकि जो एचआईवी के वायरस होते हैं इतना ख़तरनाक होते हैं कि ये WBC की संख्या को ही डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। और WBC के जब ये डेथ करने लगेंगे एचआईवी के वायरस, तो हमारा जो रोगों से लड़ने की क्षमता ऑलरेडी कम होने लगेगा। तो इसलिए एचआईवी बहुत ही ख़तरनाक बीमारी है। अगर ये किसी को हो गई ना तो WBC संख्या तमाम होने लगती है और आदमी का भी काम तमाम होने का चांसेस होने लगता है, अगर वो दवा समय से स्टार्ट ना कर दे तो। और बोन मैरो, जैसा कि हमने पीछे बताया था, bone marrow disease, bone marrow disease में भी हमारा WBC कम होने लगता है। सेवरल इन्फेक्शन कह सकते हैं, जैसा कि हम मलेरिया हो गया, मलेरिया में क्या होगा कि हमारा WBC काउंट जो कि घटने लगता है। उसके बाद हमारा डेंगू हो गया, डेंगू में भी हमारा WBC बहुत तेज़ी से घटता है, बहुत तेज़ी से घटता है, क्योंकि हमें भी डेंगू हुआ था तो बहुत तेज़ी से हमारा WBC घट रहा था, लगभग तीस हज़ार डेली का पच्चीस तीस हज़ार घट रहा था। और बात करते ऐसे ऑटो इम्यून इम्यून सिस्टम कोई दिक्कत आ गया तब भी हमारा WBC लो होने लगता है। तो दोस्तों हम लोग जान लिए कि हमारे WBC का हमारे बॉडी में रोल क्या है। अगर हमारा WBC कम रहेगा तो रोगों से लड़ने की क्षमता कम रहेगी। और गांव के लोग जो होते हैं उनके अंदर उनका इम्यून सिस्टम स्ट्रांग इसलिए होता है, WBC उनका हमेशा बराबर बना रहता है। जैसे कि कोरोना वोरोना ये सब वायरल जो डिजीज़ हैं गांव के लोगों पे बहुत ही कम प्रभावी हुआ, क्योंकि उनका WBC काउंट सही था, उनका इम्यून सिस्टम सही था, इसलिए वो लोग कम बीमार पड़ते हैं। तो WBC का टेस्ट हम बता दे रहे हैं। इसका जो प्रोसेस होता है, हमारे बॉडी से डेढ़ से दो एम एल ब्लड लिया जाता है और ये दो प्रोसेस से इस टेस्ट को रन कराया जाता है, एक न्यू बार चेम्बर से और एक होता है सेल काउंटर। सेल काउंटर में से हमारा होता है cbc. जब cbc हम कराते हैं तो उस समय हमारा WBC उस पर काउंट हो जाता है। cbc कराते हैं तो उसमें आपका haemoglobin, platelet, RBC, WBC, eosinophil, neutrophil, lymphocyte, monocyte, basophil, ये सब हमारा उसमें काउंट हो जाता है। तो आप जान ही गए। और ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा कमेंट में बता दीजिएगा, क्योंकि ये वाइट बोर्ड है नहीं, इस पे हम जो लिखेंगे मिटेगा नहीं, इसलिए हम जो लिख दिए हैं वो मिटेगा नहीं अब, तो इसलिए अब इसको हटा देंगे, वाइट बोर्ड जल्द ही ले लेंगे। तो वाइट बोर्ड पे हम आपको बताएंगे, जो भी जानकारी देंगे। तो अब आज बताइए आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा।
हमें तो नहीं लग रहा होगा उतना खास लगा होगा, बाकी जानकारी आप लोग को ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। और बता देना चाह रहे हैं कि हम इसके बारे में और भी डिटेल बताएंगे, जो कि इसके टाइप्स हैं WBC के। WBC के टाइप्स हैं lymphocyte, monocyte, neutrophil, eosinophil, basophil, इनकी कितनी मात्रा होती है और भी इसका पूरा डिटेल्स हम बताएंगे। तो अगले वीडियो में आप लोग हमारे साथ बने रहिएगा और चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलते हैं, बाय बाय।